हारा दोस्तों वेल्कम दूमा यूट्यूब चैनल दोस्तों आज डिस्कुस करने जा रहा हूं कि खाली पेट में पभीता खाने के क्याकर फाइदे हैं दोस्तों स्थास्त और अच्छी स्थास्त के लिए शोरी की पोष्टिक आहार अवस्थता होती है साथ ही अच्छे शास्त और अच्छी स्थास्त के लिए शोरी की पोष्टिक आहार होती है इसलिए होलो का सेवन बहुत ही जरुरी होता है क्यूंकि इतमें कई तरह के पोष्टिक नच्चत्र मौदुद होते हैं वही पौपिता सहत के लिए सबसे कारगर सबीत हो शकता है। वही अगर खाली पेट रोजना पौपिता का सेवन किया जाए तो कई तरह की गंभी दिमारियों से खुद को बचाए जाए शकता है। दोस्तों जानकारी के लिए वता दे कि पौपिता के कई तरह की पौश्टिक तरफ्तों जैसे पौटीन, फाइवार, विटामीन मौज़िद होते हैं जो हमारे शोरीर को साफ्ट और हेल्दी रखने में मदद करते हैं। इसके अलावा पौपिता में फाइवार मुज़ित होने के लिए होने के कारण इन्दिशन को पाचन किया भी ठीक करने में बहुत ही मदद करते हैं। इतना ही नहीं अधिक्तम लोग काईस बहुत सारे और भी समस्था से जुड़े हुए हैं। जैसे जिस कारण लोग को गंभील बिमारियों की चपट में आ जाते हैं। साथी कोलेस्टरोल भी बढ़ जाता है। वही अभीता कोलेस्टरोल को भी कम करने में मदद करता है। लेकिन वही आमतर पर आज सबसे बड़ी समस्थालों को यह है कि बहुत वजन बना बड़ा हुआ है। जिस करन लोग आये दिन काई तरह की तरीके आपनाते रहते हैं। तैकि बजन बजन को कम किया जा सके। जिसको हम मठापा गयते हैं। वैसे में खाली पेट पपिता का श्रबन बजन खटाने में कारगर्श हभीत हो सकता है। क्योंकि पपिता के श्रबन से बहुत जल भी वजन घटाया जा सकता है। तो यह था पपिता के बहुत सरे आच्छे गुन जो हम लोगे लिए बहुत ही कारगर्श हभीत हो सकता है। अब लोग में बहुत लूजबल होता है। तो दुस्तो वीडियो और आप लोगों कोई दिवी अच्छा लगे और ऐसे ही बहुत ही यूजबल वीडियो बहुत होने के लिए प्लिज चल्ट को सब्सक्राइब किजिए वीडियो को लाइक किजिए श्यार किजिए और आप तो प्लिज कमेंट किजिए कि इसी तरह इसी तरीके का और पी कैसे हिल्ट के टीप्स अब लोगों चाहिए तो मैं वज़से वीडियो प्लिज वाले माना होंगा। सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे।